हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय गणित के NAS Practice Paper के कार्यपत्रक टू को सॉल्व करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, प्रिया अट्ठासी हजार एक सौ सड़सठ की आबादी वाले शहर में रहती है। वह इस संख्या को शब्दों में लिखना चाहती है। वह संख्या को सही तरीके से लिखेगी। ऑप्शन है अट्ठासी हजार सौ छः सात, अट्ठासी हजार सौ सड़सठ, अट्ठासी सौ सड़सठ या फिर अट्ठासी हजार एक सौ सड़सठ। तो बच्चों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, नीचे दी गई श्रृंखला को पूरा करें। बच्चों यहाँ पर है एक तीन छः दस अट्ठाईस। तो बच्चों यहाँ पर एक तीन, इसके बीच में कितने प्लस किए गए हैं? एक में दो, तीन के बाद फिर इसमें कितने प्लस किए गए हैं? तीन, तीन और तीन छः होते हैं। अब बच्चों यहाँ पर है दस, छः में कितने प्लस किए गए हैं? चार। तो बच्चों दस के बाद कितने प्लस किए जाने चाहिए? तो बच्चों दस के बाद हम प्लस करेंगे पाँच, तो यहाँ कितना आना चाहिए? पंद्रह। पंद्रह में हम प्लस करेंगे छः तो कितना आएगा? इक्कीस। तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है चौदह अट्ठारह, पंद्रह बाईस, सोलह तेईस, पंद्रह इक्कीस। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पंद्रह इक्कीस आएगा। नेक्स्ट है, सिमरजीत को निम्नलिखित सामान खरीदना है। बच्चों सिमरजीत को किताबें खरीदनी है दो सौ पचास रुपये की, कॉपियों का सेट है तीन सौ पिछहत्तर का, पेंसिल के डिब्बे हैं एक सौ पैंतालीस के, रंगों के पैकेट हैं एक सौ पंचानवे के, फेविकॉल है एक सौ दस रुपये का। उसे लगभग कितने रुपए के नोट लेकर दुकान जाना चाहिए? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है पाँच सौ, पाँच सौ, दो सौ। यहाँ पर बच्चों पाँच सौ, दो सौ, दो सौ, यहाँ पर है बच्चों पाँच सौ, दो हज़ार। तो बच्चों कितने हो गए? दो हज़ार पाँच सौ, इट मीन्स पच्चीस सौ रुपये। यहाँ पर बच्चे पाँच सौ, पाँच सौ, एक हज़ार, दो सौ, बारह सौ, दो सौ, चौदह सौ। बच्चों यहाँ चौदह सौ रुपये हैं, यहाँ नौ सौ रुपये हैं, यहाँ कितने हैं? पच्चीस सौ रुपये हैं और यहाँ कितने हैं? बारह सौ रुपये हैं। अब बच्चों इसका जो सामान है वो कितने रुपए का है? पाँच और पाँच दस, पाँच पंद्रह का पाँच, कैरी वन। उसके बाद बच्चे नौ और एक दस, चार चौदह और सात कितने होंगे? इक्कीस और पाँच बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस और एक बच्चों ये हो गया, कितना हो गया? सत्ताईस का सात लिखेंगे, कैरी हो गए टू। अब बच्चों आगे प्लस करेंगे, दो और तीन कितने होते हैं? पाँच, पाँच और एक छः, सात, आठ और दो दस। तो बच्चों सामान कितने का हुआ? एक हज़ार पिछहत्तर। तो बच्चों इसके पास में कौन सी वैल्यू है? तो बच्चों एक हज़ार पिछहत्तर के पास में कौन सी है? ऑप्शन नंबर ए। बच्चों पच्चीस सौ रुपये ज़्यादा हैं, यहाँ पर चौदह सौ जो हैं ये भी ज़्यादा हैं और ये बच्चों नौ सौ रुपये हैं, ये कम हैं। तो बच्चों कौन सी वैल्यू बचती है? बारह सौ रुपये। इट मीन्स सिमरजीत जो है उसे बारह सौ रुपये लेकर दुकान जाना चाहिए। तो इसके ए ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, किस आकृति में एक बटा दो भाग छायांकित है? तो बच्चों यहाँ पर देखते हैं पहली आकृति, इसमें क्या है, इसमें पांच भाग हैं जिसके दो भाग जो है छायांकित है। It means ये जो है दो बटे पाँच इसका छायांकित भाग है। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पर कितने पार्ट हैं? यहाँ पर बच्चों चार पार्ट हैं जिसमें से एक पार्ट जो है छायांकित है। उसके बाद है बच्चों यहाँ पर यहाँ पर चार भाग हैं, तो बच्चों इसमें से तीन भाग जो हैं छायांकित हैं। तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे तीन बटा चार। अब बच्चों यहाँ पर कितना है, यहाँ पर दो भाग हैं जिसमें से आधा भाग जो है एक भाग छायांकित है। तो बच्चों कितना है, it means आधा भाग इसका छायांकित है। तो बच्चों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव, सना को निम्नलिखित संख्या दिखाते हुए चार लॉटरी मिली। लॉटरी वन तीन हजार सात सौ आठ, लॉटरी टू तीन हजार सात सौ अठासी, लॉटरी थ्री तीन हजार सात सौ पचास, लॉटरी फोर तीन हजार सात सौ पाँच। कौन सा कथन सही है? लॉटरी वन सबसे छोटी संख्या है, तो बच्चों गलत है। जो यहाँ पर सात सौ पाँच जो है इससे छोटी और भी है, तो बच्चों ये गलत है। उसके बाद है बच्चों लॉटरी टू सबसे बड़ी संख्या है, तो बच्चों हाँ ये सही है। लॉटरी टू जो है तीन हज़ार सात सौ अठासी सबसे बड़ी संख्या, ये सही है। अब है लॉटरी थ्री सबसे छोटी संख्या है, तो बच्चों ये गलत है। लॉटरी थ्री से छोटी ये भी है और लॉटरी वन भी है। उसके बाद बच्चों लॉटरी फोर सबसे बड़ी संख्या है, तो बच्चों ये भी गलत है क्योंकि लॉटरी टू जो है वो सबसे बड़ी संख्या है। तो बच्चों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से किस आकृति का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे कितने स्क्वायर हैं, one two three four five six seven eight. तो बच्चों इसका कितना है, एट सेंटीमीटर। अब बच्चों इसका देखते हैं कितना है, one two three four five six, इसका सिक्स है, सिक्स सेंटीमीटर। अब बच्चों इस आकृति का देखते हैं, one two three four half and half one, तो कितना हो गया फाइव, इसका है बच्चों फाइव सेंटीमीटर। इसके बाद बच्चों इस आकृति का कितना है, one two three four five six seven, तो बच्चों ये भी कम है। तो बच्चों सबसे ज़्यादा जो है वो किसका है, आकृति ए का। तो बच्चों इसके ए ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। बच्चों क्वेश्चन है दिए गए आयत की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। बच्चों ये आयत है, इसका परिमाप कितना है, परिमाप किसे कहते हैं, चारों भुजाओं के जोड़ को क्या कहते हैं, परिमाप कहते हैं। तो इसके परिमाप कितना है, 120 सेंटीमीटर है। इसकी लंबाई कितनी है एक भुजा की, 40 सेंटीमीटर। तो बच्चों इसकी कितनी है, इसकी भी 40 है। तो बच्चों कितनी हो गई, 40 और 40 80। तो बच्चों 120 में से जब हम 80 माइनस कर देंगे तो कितने बचेंगे, 40। तो बच्चों अब हम इस 40 को कितने से डिवाइड करेंगे, दो से, क्योंकि बच्चों हमारे पास दो बराबर भुजाएं हैं और हमें इस आयत की चौड़ाई बतानी है। तो बच्चे जब हम इसे दो से डिवाइड कर देंगे तो कितना आंसर आया, 20। तो इसका मतलब है कि इसकी एक भुजा की जो चौड़ाई है वो कितनी है, 20 सेंटीमीटर है। 20 इधर हो गई और 20 बच्चों इधर हो गई, तो इसका आंसर कितना हुआ, ऑप्शन नंबर सी 20 सेंटीमीटर। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर 8, दी गई आकृति में कितनी सममित रेखाएं होंगी। तो बच्चों ऑप्शन है 2 4 6 8। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे कितनी सममित रेखाएं हैं, एक, उसके बाद बच्चों दो, उसके बाद तीन। तो बच्चों तीन ये रेखाएं हो गई। अब बच्चों इस कॉर्नर से इसमें चार, उसके बाद बच्चों पाँच, उसके बाद बच्चों छः। तो कितनी रेखाएं हो गई, छः। तो बच्चों इसका ऑप्शन नंबर सी पर सही का निशान लगाएंगे। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर 9, अरु के घर से पूरब का घर 1 किलोमीटर दूर है, प्रिया का घर 650 मीटर दूर, सोनू का घर 1500 मीटर दूर और काकू का घर 999 मीटर दूर है। अरु के घर के सबसे पास किसका घर है? तो बच्चों ऑप्शन है पूरब, प्रिया, सोनू, काकू। तो बच्चों इनमें सबसे कम जो दूरी है, कम वैल्यू कौन सी है, 650 मीटर। इट मीन्स अरु के घर से प्रिया का घर जो है सबसे पास में है। तो बच्चों बी ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर 10, गरिमा को नीचे दिया गया सामान खरीदना है। 10 किलो चावल की बोरी 900 रुपये में, 10 किलो आटे की बोरी दो सौ पैंसठ रुपये में, 5 किलो मूंग दाल की बोरी पाँच सौ पैंतीस रुपये में, दवाई लगभग 75 रुपये की। गरिमा को लगभग कितने रुपए लेकर सामान लेने जाना चाहिए? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है 1800, 1600, 1500, 1700। तो बच्चों हम इसे प्लस कर लेंगे, कितना सामान हो गया, 5 और 5 10 और 5 15 का 5, कैरी 1। उसके बाद बच्चों 7 3 10 6 16 और 1 हासिल का 17 का 7, कैरी 1। उसके बाद है बच्चों 5 और 2 7, 7 और 9 16 और 1 17। तो बच्चों सामान कितने का हुआ, सत्रह सौ पिछहत्तर रुपए का। तो बच्चों इस वैल्यू के पास में कौन सा है, तो बच्चों उसे लगभग कितने रुपए लेके जाने चाहिए, 1800। तो बच्चों ए ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। अब बच्चों चित्रलेख पढ़ें और प्रश्न ग्यारह व प्रश्न बारह के उत्तर दें। निम्नलिखित चित्रलेख एक कारखाने में निर्मित सजावटी गिलास की संख्या दर्शाता है। चित्रलेख पढ़ें और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। यहाँ पर बच्चों दिन बनाए गए गिलासों की संख्या, एक गिलास जो है 10 गिलास के बराबर है। सोमवार को कितने गिलास में बने, यहाँ पर 4 हैं, तो 4 का मतलब है चार दही चालीस, चालीस गिलास बने। मंगलवार को तीन, तीन दही तीस, तीस गिलास बने। बुधवार को कितने बने, तीन और दो पाँच दही पचास, पचास गिलास बने। वीरवार को यहाँ कितने हैं, तीन और तीन छः एक सात, सात दही सत्तर गिलास बने। शुक्रवार को कितने बने, one two three four five six seven eight, आठ दही अस्सी, तो कितने गिलास बने, अस्सी गिलास बने। नेक्स्ट है शनिवार। शनिवार को बच्चे यहाँ पर दो हैं, तो दो का मतलब कितना है, बीस गिलास बने। तो बच्चों कौन से दिन अधिक संख्या में गिलास बनाए गए, तो बच्चों ऑप्शन है सोमवार, मंगलवार, शुक्रवार, वीरवार। तो बच्चों आंसर है आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा बने शुक्रवार को, तो इसके सी ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है छः दिनों में कुल कितने गिलास बनाए गए, तो बच्चों छः दिनों में कितने गिलास बनाए गए यहाँ पर देखेंगे।
यहाँ कितने हैं बच्चों? यहाँ पर हैं चार, it means चालीस गिलास बने। यहाँ कितने हैं? तीन, यहाँ पर तीस गिलास बने। यहाँ पर कितने हैं? पाँच, पचास गिलास बने। यहाँ पर कितने हैं? तीन और तीन छः और एक सात, सत्तर गिलास बने। यहाँ पर कितने बने बच्चों? तीन और तीन छः और दो आठ, अस्सी गिलास। और यहाँ पर कितने बने? दो, it means बीस। तो बच्चों इन्हें हम प्लस कर लेंगे। आठ और दो दस, सात सत्रह और पाँच बाईस और तीन पच्चीस और चार उनतीस। तो बच्चों कितने गिलास बने? दो सौ नब्बे गिलास बने। तो इसके ए ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। अब है बच्चों निम्नलिखित स्थिति को पढ़ें और प्रश्न तेरह से प्रश्न पंद्रह का उत्तर दें। राम के पास आयताकार प्लॉट है, वह आलू और प्याज अलग अलग उगाने के लिए प्लॉट को दो भागों में बांटता है। वह प्रत्येक भाग की चार दीवारी भी करना चाहता है। अब बच्चों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है, आलू के भाग की चार दीवारी के लिए आवश्यक तार की लंबाई ज्ञात कीजिए। ऑप्शन है 140 मीटर, 160 मीटर, 150 मीटर, 100 मीटर। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे, बच्चों यहाँ पर इसकी जो लंबाई है वो कितनी है? 40 मीटर है। बच्चों यहाँ पर कितनी है? यहाँ भी 40 मीटर है। अब बच्चों यहाँ पर कितनी है? यहाँ पर ये 30 मीटर है, यहाँ पर 10 मीटर जो है ये माइनस हो गई, तो कितनी है? 30 मीटर। तो बच्चों 10 यहाँ पर है ये और 10 बच्चों इसकी ये है, और यहाँ पर कितनी बची? यहाँ पर है बच्चों 30। अब हम इसे प्लस कर लेंगे। 30 और 30 कितने होते हैं? 60 और 40 कितने होते हैं? 100। और बच्चों ये कितना है? 40। कितने हो गए? 140। और ये कितना है बच्चों? 10, 150 और ये वाला 10 कितने हो गए? 160। तो बच्चों तार की लंबाई कितनी होगी? 160 मीटर। तो इसके बी ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है बच्चों प्याज के भाग के लिए आवश्यक तार की लंबाई ज्ञात कीजिए। ऑप्शन है 160 मीटर, 150 मीटर, 140 मीटर या फिर 180 मीटर। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे प्याज के भाग की ये, तो बच्चों इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी है? 40 मीटर। यहाँ पर बच्चे 70 मीटर है, इसमें से 30 मीटर इधर माइनस होगी तो कितनी बची? 40 मीटर। अब बच्चों ऊपर कितनी बची? 30 मीटर। बच्चों ये कितनी है? ये है 30 मीटर, यहाँ ये 10 मीटर है और यहाँ पर 10 मीटर। अब बच्चों हम इसे प्लस कर लेंगे। 40 और 40 कितने होते हैं? 80। 30 बच्चों ये है 30, ये है 60। तो 60 और 80 कितने होते हैं बच्चों? 140। अब बच्चों 10 इसमें प्लस करेंगे कितने हो गए? 150। ये वाली 10 प्लस करेंगे कितने हो गए? 160। तो बच्चों इसकी लंबाई कितनी हो गई? 160 मीटर। तो इसके ए ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। अब बच्चों नेक्स्ट है, उपरोक्त चित्र में अंकित परिसीमा पर बाड़ लगाने के लिए तार की कुल लंबाई क्या होगी? तो बच्चों ऑप्शन है 240 मीटर, 260 मीटर, 270 मीटर, 250 मीटर। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर बच्चों इसकी ये लंबाई है सत्तर मीटर। अब बच्चों इधर कितनी है चालीस मीटर, इधर कितनी है चालीस मीटर और बच्चों इधर कितनी है सत्तर मीटर। तो बच्चों अब हम इसे प्लस करेंगे, सत्तर और सत्तर कितने हुए एक सौ चालीस, एक सौ चालीस में प्लस करेंगे कितने हो गए एक सौ अस्सी। अब बच्चों इस चालीस को प्लस करेंगे कितने हो गए दो सौ बीस। अब बच्चों ये कितनी है दो सौ बीस में हम तीस को प्लस करेंगे कितने हुए दो सौ पचास। अब बच्चों दस ये है दो सौ साठ और दस ये है कितने हो गए दो सौ सत्तर। तो बच्चों इसकी बाड़ लगाने के लिए तार की कुल लंबाई कितनी होगी दो सौ सत्तर मीटर होगी। तो बच्चों इसके सी ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.